आप सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं Assistant Professor latest update. ये आप देखिए, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग Assistant Professor भर्ती रूल होगा चेंज, हटेगा एपीआई स्कोर, एपीआई स्कोर से नहीं होगा चयन। दोस्तों, ये थंबनेल पर मैंने ये बातें इसलिए लिखी हैं क्योंकि अभी हाल ही के अंदर यूजीसी के जो चेयरमैन थे उनके द्वारा एक लेख लिखा गया था। उस लेख के अंदर इस प्रकार की बातें जो है वो सामने उभर करके आ रही हैं कि जो यूनिवर्सिटी और कॉलेजेज के अंदर Assistant Professor भर्ती का जो रूल्स है, ठीक है, उसके अंदर बदलाव हो सकता है। आपको पता है कि हमारे देश के अंदर कॉलेज और यूनिवर्सिटी के अंदर अब नई शिक्षा नीति 2020 जो है वो लागू की जा चुकी है और नई शिक्षा नीति का मेन जो ध्येय है वो ऐसे युवाओं को तैयार करना है जो नौकरी के पीछे नहीं भागें, अपितु उनके अंदर स्किल जो है वो डेवलप हो, कौशल विकसित हो, यानी उनके अंदर व्यावसायिक कुशलता आए, पढ़ लिखने के बाद में वो अपना स्वयं का जॉब कर सकें, कोई बिजनेस या व्यवसाय जो है वो स्टार्ट कर सकें। तो यूजीसी के द्वारा नई शिक्षा नीति के अनुरूप जो Ugc rules 2018 है, जिसके तहत उच्च शिक्षण संस्थानों के अंदर यानी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स यानी HELS, जिसमें कॉलेज भी आते हैं, यूनिवर्सिटी भी आते हैं और साथ ही साथ में प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट भी आते हैं, उनके अंदर जो संकाय फैकल्टी होती है, संकाय सदस्य होते हैं, professor, associate professor, assistant professor, उनके चयन के लिए और उनकी पदोन्नति के लिए जो Ugc rules 2018 बनाया गया था उसके अंदर बदलाव होना चाहिए। नई शिक्षा नीति के अनुरूप Ugc rules 2018 के अंदर बदलाव होना चाहिए। तो इस बारे में यूजीसी चेयरमैन एम जगदीश कुमार ने ये जो लेख लिखा था, इसका शीर्षक था यूजीसी क्यों चाहता है संकाय भर्ती में सुधार। तो इस लेख में यूजीसी के चेयरमैन ने लिखा था कि जो उच्च शिक्षण संस्थान हैं, HELS हैं, उनके अंदर संकाय सदस्यों के चयन में और प्रमोशन के अंदर ज़्यादा स्वतंत्रता जो है वो मिलनी चाहिए। यूनिवर्सिटीज़ को, कॉलेजेज को, प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट को, इनको ज़्यादा स्वतंत्रता प्रदान की जानी चाहिए। यानी Ugc rules 2018 के अंदर बदलाव होना चाहिए, उसके नियमों के अंदर संशोधन किया जाना चाहिए। अब ये संशोधन क्यों महत्वपूर्ण है, इसके उन्होंने कुछ कारण बताए हैं। पहला जो कारण बताया है वो क्या है कि जो मौजूदा व्यवस्था है, यानी वर्तमान जो Ugc rules 2018 है, जिसमें संकाय भर्ती और मूल्यांकन के अंदर जो प्रकाशक होते हैं, पेपर पब्लिश्ड वगैरह होते हैं, बुक वगैरह पब्लिश्ड जो है किए जाते हैं, उनको ज़्यादा प्राथमिकता प्रदान की जाती है। यानी जो किताबी कीड़े होते हैं, जो जितने ज़्यादा शोध पेपर पब्लिश्ड करते हैं, जितनी बुक्स वगैरह लिखते हैं, उनको उतना ही जो ज़्यादा है विद्वान माना जाता है। जबकि वर्तमान जो समय है वो इस प्रकार का है कि इसके अंदर प्रोफेशनल जो फील्ड होते हैं उनके अंदर जो व्यक्ति अपना स्वयं का स्टार्टअप प्रारंभ कर रहा है या जिसको किसी व्यावसायिक क्षेत्र के अंदर, फील्ड के अंदर योग्यता और कुशलता प्राप्त है, उसको ज़्यादा महत्व मिलना चाहिए। लेकिन Ugc rules के अंदर उसको ज़्यादा महत्व नहीं दिया गया है, अपितु जिसका एपीआई स्कोर ज़्यादा होता है, जो ज़्यादा शोध पेपर पब्लिश करता है, ज़्यादा बुक्स वगैरह पब्लिश करता है, उसको ज़्यादा विद्वान माना जाता है। यानी जो चेयरमैन है वो क्या कह रहे हैं कि हमें इस व्यापक धारणा को त्यागना होगा कि अधिक शोध प्रकाशन किसी व्यक्ति को स्टार्टअप या उद्यमिता जैसे क्षेत्रों में उत्कृष्टता प्राप्त करने वालों की तुलना में अधिक योग्य बनाते हैं। दूसरा जो कारण बताया है कि Ugc rules 2018 जो है वो आवेदकों को सख्त अनुशासनात्मक सीमाओं के भीतर रखता है। यानी प्रोफेसर के लिए, Assistant professor के लिए, एसोसिएट प्रोफेसर के लिए जो यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा अभ्यर्थियों का चयन किया जाता है, सिलेक्शन किया जाता है, तो उसके अंदर ये देखा जाता है कि यूजी के अंदर भी संबंधित विषय होना चाहिए, पीजी के अंदर भी संबंधित या संबद्ध विषय होना चाहिए और उसी विषय के अंदर उसकी पीएचडी वगैरह होनी चाहिए। लेकिन यूजीसी ये कह रही है, ये जो अध्यक्ष हैं, चेयरमैन हैं एम जगदीश कुमार, ये ये कह रहे हैं कि अगर आपका स्टार्टअप या उद्यमिता के जैसे क्षेत्रों में विशेष योगदान है, विशेष अनुभव है, तो आपकी यूजी या पीजी के अंदर भले ही अलग-अलग अनुशासन रहे हों, अलग-अलग विषय या सब्जेक्ट रहे हों, वो कोई मायने नहीं रखता है। महत्वपूर्ण ये है कि आप स्टार्टअप के क्षेत्र में, उद्यमिता के क्षेत्र में कितना महत्वपूर्ण योगदान कर रहे हैं। तीसरा जो कारण बताया है उसमें यह कहा गया है कि चयन प्रक्रिया जो है उनके अकादमिक योगदान को संख्याओं और अन्य कठोर मानदंडों यानी एपीआई स्कोर से इतना जटिल बना दिया गया है कि जो स्टार्टअप के क्षेत्र में, उद्यमिता के क्षेत्र में विशेष जो प्रतिभावान व्यक्ति होते हैं, अनुभवी व्यक्ति होते हैं, विशेषज्ञ व्यक्ति होते हैं, उनका जो है सिलेक्शन नहीं हो पाता है, क्योंकि एपीआई स्कोर के अंदर उन लोगों का सिलेक्शन होता है जिनके शोध पेपर ज़्यादा पब्लिश्ड होते हैं, जिनकी बुक्स वगैरह ज़्यादा पब्लिश्ड होते हैं, वही प्रोफेसर या फिर एसोसिएट प्रोफेसर के पद पर नियुक्ति के लिए योग्य माने जाते हैं। जबकि नई जो शिक्षा नीति है उसमें ये जो चीज़ें हैं इनको कम महत्व दिया जा रहा है और जो स्टार्टअप के क्षेत्र हैं, आपके जो अलग-अलग फील्ड्स के अंदर योगदान है, उसको जो है वो ज़्यादा महत्व दिया जा रहा है। तो इसलिए एम जगदीश कुमार ये कह रहे हैं कि एच ई एल एस को यानी उच्च शिक्षण संस्थानों को ऐसे संकाय सदस्यों को चुनने और बढ़ावा देने की अधिक स्वतंत्रता होनी चाहिए जिनमें नए शैक्षणिक दृष्टिकोण अपनाने, प्रौद्योगिकी को मिलाने और अनुभवात्मक सीखने की स्थिति शुरू करने और शिक्षा प्रणाली को बदलने की क्षमता हो। इसलिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति यानी एनईपी 2020 के उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में शिक्षकों और अन्य शैक्षणिक कर्मचारियों की नियुक्ति के लिए जो न्यूनतम योग्यता और उच्च शिक्षा में मानकों के रखरखाव के उपायों पर 2018 विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी के जो नियम हैं उनमें महत्वपूर्ण संशोधन किए जाने की आवश्यकता है। आगे यूजीसी चेयरमैन क्या कहते हैं कि 2018 के अंदर जो यूजीसी रूल्स बनाए गए थे और उसमें जो मतलब संकाय सदस्यों का चयन करने के जो मापदंड है यानी एपीआई जो स्कोर है, उस एपीआई स्कोर के अंदर मात्रात्मक मैट्रिक्स जो है उसको ज़्यादा महत्व प्रदान किया गया है। इसमें अभ्यर्थी के शैक्षणिक और शोध योगदान को निर्धारित करने के लिए एक संकीर्ण जो चेक बॉक्स है उस दृष्टिकोण को अपनाया गया है। एपीआई स्कोर के अकॉर्डिंग जो अभ्यर्थियों का चयन किया जाता है, जिसको चेयरमैन जो है वो एक संकीर्ण चेक बॉक्स दृष्टिकोण की संज्ञा दे रहे हैं। तो उनका कहना है कि एपीआई स्कोर पर अत्यधिक निर्भरता के कारण से जो संकाय सदस्य होते हैं वो इस चीज़ को करने के लिए मजबूर किए जाते हैं कि कैसे वो ज़्यादा से ज़्यादा शोध पेपर जो है वो पब्लिश कराएं, कैसे से ज़्यादा से ज़्यादा अपना जो है रिसर्च स्कोर उसको बढ़ाएं। उनका ध्यान नए स्टार्टअप प्रारंभ करने की ओर, नया दृष्टिकोण प्रारंभ करने की ओर, नया कुछ प्रौद्योगिकी क्षेत्र में योगदान करने की ओर और कौशल क्षमताओं का विकास करने की ओर ध्यान नहीं होता है, सिर्फ अपना एपीआई स्कोर बढ़ाने की ओर उनका ध्यान होता है। तो इससे जो संकाय सदस्य होते हैं उनमें उद्यमिता, शोध व्यवसायीकरण, पेटेंट, स्टार्टअप और उद्योग भागीदारी के लिए खोज, इसका जो जुनून होना चाहिए उसकी कमी होती है। क्योंकि अभ्यर्थियों का जो चयन किया जाता है, उनका जो मूल्यांकन किया जाता है वो एपीआई स्कोर के आधार पर किया जाता है और एपीआई स्कोर के अंदर ये चीज़ें जो हैं वो काउंट नहीं की जाती हैं। आगे उनका ये भी कहना है कि जो Ugc rules 2018 है, मौजूदा जो रूल है उसमें चार वर्षीय जो स्नातक डिग्री है और पीएचडी वाले जो उम्मीदवार हैं उनको संकाय नियुक्ति के लिए योग्य नहीं माना जाता है जब तक उनके पास में पीजी की डिग्री नहीं होती है। लेकिन वर्तमान जो वैश्विक माहौल है उसके अंदर Assistant professor बनने की जो सुविधा है वो ऐसे अभ्यर्थियों को भी प्रदान की जानी चाहिए जिनके पास में चार वर्षीय डिग्री है, भले ही पीजी उनकी अलग किसी जो फैकल्टी है या अलग विषय से कर रखी हो। उनका ये कहना है कि संकाय नियुक्तियों को उन लोगों तक सीमित करना जिन्होंने अपनी शैक्षणिक प्रगति के दौरान एक ही विषय का अध्ययन किया है, एक सीमित विचार है। वर्तमान के अंदर अब ऐसे अभ्यर्थियों को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए जिनकी चार वर्षीय स्नातक डिग्री है और जो पीएचडी क्वालिफाइड है, तो भले ही उन्होंने संबंधित विषय में मास्टर डिग्री प्राप्त नहीं कर रखी हो, लेकिन वो Assistant professor के लिए योग्य होने चाहिए। और अंत में यूजीसी चेयरमैन ने अपने इस लेख में ये कहा है कि एनईपी यानी नई शिक्षा नीति 2020 की वजह से ये जो Ugc rules 2018 है, इसके जो नियम हैं, इन नियमों की व्यापक समीक्षा की जा रही है और वर्तमान समय के साथ इनको और कैसे बेहतर बनाया जाए इसके बारे में जो है नियमों का एक नया मसौदा जो है वो तैयार किया जा रहा है और जल्द ही इसको सार्वजनिक किया जाएगा। आपसे इसके ऊपर फीडबैक जो है वो लिए जाएंगे और इसके बाद में इसको जो है लागू किया जाएगा। तो आपको इसके बारे में क्या कहना है, अपने विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख करके बताइएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।